परदेश सरकार के निर्देश आमसार जहां परदेश फ़र में एक मां का ड्रग फ्री अभियान चला जा रहा है तो बहीं 15 नवंबर से 15 दिसंबर तक चले इस अभियान के तहट जिला पुलिस दोरा जगर जगर नाके लगा कर चेकिंग कर निशा तसकरों की धर पकड़ की गई है वहीं बात करें बिलास पुजिला की तो यहां भी SIU टीम को बड़ी कामयाबी मिली है जिसके चलते दो अलग-अलग मामलों में एक उपरधान साहित बिहार के रहने बाले युबक से 56 ग्राम हेराइन और 366 ग्राम चरस्ताहित 24,000 रुपई की निदी प्रामत की गई है परदेश सरकार के निर्देश अनुसार जहां परदेश भर में एक महा का ड्रग्स फ्री अभियान चलाया जा रहा है बिलासपुर जिला की बात करें तो यहां पर S.I.U. की टीम को बड़ी कामिया भी मिली है जिसके चलते दो अलग-अलग मामलों में एक उपरधान साहित बिहार के रहने वाले युवक से 56 ग्राम हिरोईन और 366 ग्राम चरस्ताहित 22,000 की निदी भी बरामत की गई नशे के खिलाए गए अभ्यान के संबंद में जानकारी देते हुए बिलासपुर पुलीस अधिक शक शाक्षी वर्मा ने बताया कि एक महा के इस अभ्यान के अंतरगत N.D.P.S. एक्ट के तहट 15 मामले सामने आये हैं जिनमें 17 तसकरों की गिर्फतारी की गई है साथ ही उन्होंने बताया कि जिलापुलीस द्वरा नशान तसकरों से भारी मातरा में हिरोईन वा चर्स भी बरामत की गई और एक महा के इस अभ्यान के खतम होने के बावजूद भी लगातार नशे के काले कारोबार पर लगाम लगाने के लिए जिलापुलीस लगातार काम कर रही है जिन दो मुकदमों के बारे में आप बात कर रहे है दो लेटेस्ट हमारे जो मुकदमे हुए है एक हमारा 13 दिसेंबर का ही है जिसमें की 366 ग्राम चरस और कुछ कैश 24,210 रुपए बरामद हुए है यह केस बंदला जो हमारा एरिया पड़ता है यहां पर सदर के रखाने के अरिया में वहां पर केस दर्ज हुआ है और इसमें एक्यूजड जो महिंदर सिंग है उनके गेंस्ट रेस्ट करके कारवाई की जा रही है दूसरा मुकादमा जो है हमारा 56 ग्राम आफ हिरोइन पकड़े गई थी और इसमें जो एक्यूजड है वो यहां लोकल नहीं है वो बिहार से बिलॉंग करते हैं और इस केस में भी जांच जारी है और हम लोग पता करने कोशिश कर रहे हैं किस तरह से यह हिरोइन जो है वो हमारे हां तक पहुंचाई गई है